कॉमेडी किंग नाम से जानने वाले कपिल शर्मा अपनी बेहतरीन सेंस ऑफ ह्यूमर के लिए मशहूर हैं। कपिल शर्मा में जो टैलेंट है, वे टैलेंट इस दुनिया में बहुत कम लोगों को ही मिल पाया है। इसलिए कपिल शर्मा का नाम भारत में ही नहीं, पूरी दुनिया में है। कपिल शर्मा जितने हंसमुख हैं, उनकी ज़िंदगी का सफ़र उतना ही संघर्ष भरा रहा है। चलिए देख लेते हैं उनकी करियर की शुरुआत वाली कुछ फ़ोटोज़ एंड वीडियोस। कपिल शर्मा की जन्म 2 अप्रैल 1981 में अमृतसर, पंजाब में हुआ था। कपिल का रियल नेम कपिल पुंज है और टीवी पर आने से पहले उन्होंने अपना नाम कपिल शर्मा कर दिया, क्योंकि कपिल शर्मा नाम उनकी पर्सनालिटी को ज़्यादा सूट करता था। कपिल की फैमिली में कपिल को मिलाकर फाइव मेंबर्स थे। कपिल की माँ बाबा के अलावा उनकी एक भाई और बहन भी हैं। कपिल के पापा पंजाब पुलिस में कांस्टेबल थे और उनके अलावा उनके परिवार में कुछ लोग पुलिस में रह चुके हैं। कपिल पहले ऐसा नहीं थे, वो काफ़ी सीरियस रहा करते थे, लेकिन कपिल के माँ बाबा बहुत हंसमुख स्वभाव के व्यक्ति थे, इसीलिए वो अपना कॉमेडियन बनने का श्रेय उनके पापा मम्मी को देते हैं। उनकी माँ बोले हैं कि पहले कपिल ऐसा नहीं था, पता नहीं ये कॉमेडियन कैसे बन गया। कपिल शर्मा बचपन से सिंगर बनना चाहते थे। अगर आप कभी किसी शो में कपिल शर्मा को कभी गाते हुए देखते हैं तो आप ये बात अच्छे से समझ पाएंगे। सब कुछ ठीक चल रहा था, उनका परिवार काफ़ी संतुलित था और कपिल की आंखों में कुछ बड़ा करने का सपना पनप रहा था। लेकिन साल उन्नीस सौ सत्तानवे में एक ऐसी खबर आई जो कि कपिल के पूरे परिवार को तोड़ कर रख दिया। उन्नीस सौ सत्तानवे में कपिल के पिता का कैंसर हो गया, इसीलिए उनकी इलाज में इतना पैसा खर्च हो रहा था कि कपिल और उनका फैमिली फाइनेंशियली बहुत कमज़ोर हो गया था।
कपिल शर्मा स्कूलिंग पूरी करने के बाद ही कॉलेज में एडमिशन लिया और साथ ही वो पीसीओ में जॉब करने लगे। कपिल उन दिनों पीसीओ के दुकान, जनरल स्टोर, कपड़ों की दुकान में काम करने लगे अपनी फैमिली की फाइनेंशियल अवस्था संभालने के लिए। इतनी प्रॉब्लम के बाद भी उन्होंने सिंगर बनने का सपना नहीं छोड़े थे। कपिल अपने कॉलेज टाइम में अच्छे सिंगर रह चुके थे। साथ ही उन्होंने मिमिक्री भी बहुत अच्छे कर लिया करते थे। इसीलिए उनके बहुत फ्रेंड उन्हें बोलते थे कि तुम एक्टिंग में ट्राई ज़रूर करना, तुम अच्छे एक्टर बनोगे। कपिल के कॉलेज में म्यूज़िक का सब्जेक्ट नहीं था, इसीलिए उन्होंने थिएटर चुना था। उनका मानना था कि इससे एक्टिंग भी सीख लेंगे और सिंगिंग का भी मौका मिल जाएगा। कपिल कॉलेज के दौरान थिएटर के लिए बहुत फेमस हो गए थे, इसीलिए उन्होंने कॉलेज स्कॉलरशिप भी मिला था। कपिल ने फिर कॉमर्शियल आर्ट का कोर्स ज्वाइन कर लिया, लेकिन कपिल ने कभी इसकी क्लास नहीं ली। कपिल थिएटर भी कर चुके थे, जॉब भी करते थे, फिर भी कपिल का परिवार गरीबी में था। कपिल उनके पापा का इलाज हॉस्पिटल के प्राइवेट रूम में रखकर करवाना चाहते थे, लेकिन कपिल उनके पापा को जनरल वर्ल्ड से प्राइवेट रूम में कभी शिफ्ट नहीं कर पाए। उनके पापा की तबीयत और बिगड़ती गई। फिर साल 2004 में कपिल के पापा की मृत्यु हो गई। जब कपिल की पापा की मृत्यु हुई, उनके फैमिली में इतने भी पैसे नहीं थे कि उनका क्रियाक्रम करा जा सके। इसीलिए उसने अपने दोस्त से उधार लेके अपने पिता का क्रियाक्रम कराया। इसके बाद कपिल ने जॉब ढूँढने लगी, फिर भी उनको जॉब नहीं मिली। फिर उन्होंने पंजाबी बैंड में कोरस ग्रुप ज्वाइन कर लिया। इस ब्रांड में वह शादी और अन्य इवेंट में काम किया करते थे, जिससे उन्हें एक रात की तीन सौ रुपये मिलते थे। कपिल के कपिल शर्मा शो में चंदन प्रभाकर नाम से जाने वाले व्यक्ति कपिल के बचपन के दोस्त थे और जब कपिल थिएटर कर रहे थे तब चंदन भी थिएटर कर रहे थे। चलिए देख लेते हैं दोनों की कुछ फोटोज़।
कपिल शर्मा जब पंजाबी ब्रांड में काम किया करते थे, वो एक कॉमेडी शो में भी हिस्सा लिए थे, जिसका नाम था हँसते रहो। इस शो में कपिल की परफॉर्मेंस काफ़ी पसंद की गई और वो इस शो में रनर भी रह चुके थे। चलिए देख लेते हैं उस शो के कुछ पल।
देखो।
इस शो के बाद कपिल तय कर चुके थे कि वो सिंगर नहीं, कॉमेडियन बनना चाहते हैं। इसके बाद कपिल टीवी इंडस्ट्री में करियर बनाने के लिए मुंबई चले आए। उन्होंने 2007 में the great Indian laughter challenge में ऑडिशन दिया। कपिल को इस ऑडिशन में रिजेक्शन का सामना करना पड़ा, लेकिन रिजेक्ट होने के बाद भी कपिल को यकीन था कि वो यहाँ ज़रूर सिलेक्ट होंगे, इसलिए उन्होंने दूसरे शहर में जाके दोबारा ऑडिशन दिया और फिर क्या, इनको ऑडिशन कर लिया गया और चुना गया। इस समय में चंदन प्रभाकर भी ऑडिशन दिए थे और पहले ऑडिशन में ही सिलेक्ट हो गए थे। इस शो में कपिल की परफॉर्मेंस सबसे ज़्यादा पसंद की गई। सिर्फ जजेस को ही नहीं, ऑडियंस को भी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा पसंद आ गई। इसीलिए जब शो का विनर घोषित किया गया तो वो और कोई नहीं, हमारे दिल में राज करने वाला the great comedian Kapil Sharma ही थे। इसके बाद साल 2010 में ही कपिल ने कॉमेडी सर्कस पार्टिसिपेट किया था। कॉमेडी सर्कस लगातार तीन साल हुआ, जिसमें उनके छः सीज़न शामिल थे और कपिल ने लगातार कॉमेडी सर्कस में छः सीजन्स जीते थे। साथ ही 2013 में कपिल ने झलक दिखला जा सीज़न छः को शो करने के बाद ही उन्होंने comedy nights with Kapil show को स्टार्ट करने के लिए सोचा था। कॉमेडी नाइट्स विद कपिल का आइडिया कपिल को यूके की एक शो कुमर्स एट 42 देखकर आया। ये शो फैमिली मेंबर्स पर ही डिपेंड होती थी।
उस शो में बारी बारी सेलिब्रिटीज़ में इनवाइट किया जाता था। जब कपिल ने comedy nights with Kapil start किया था और सेलिब्रिटीज़ को इनवाइट किया तो उनके शो में कोई सेलिब्रिटीज़ नहीं आना चाहता था। लेकिन कपिल को एक बार कहने के बाद ही धर्मेंद्र उनके शो में आने को राज़ी हो गए थे। इस शो के स्टार्ट होने के कुछ दिन बाद ही इसकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़ोर से बढ़ने लगी और कपिल शर्मा फिर टीवी इंडस्ट्री में एक बहुत बड़ा नाम बन गए। जो एक्टर और एक्ट्रेस इस शो में नहीं आना चाहते थे, वो भी वेट करने लगे कब कपिल शर्मा अपनी वेटिंग लिस्ट से बाहर आके उनको भी बुलाएँगे। ये शो इतनी फ़ेमस हो गई थी कि टीआरपी के मामले में सबको पीछा छोड़ दिया। कपिल की एक डायलॉग बहुत फ़ेमस हो गया था, जो है बाबा जी का ठुल्लू। कॉमेडी नाइट करते करते इन्होंने एज एन एक्टर एक फ़िल्म भी कर लिया था, जो है किस किस को प्यार करूँ। इस फ़िल्म ने उन्होंने ऐसा हीरो काम किए थे कि वो सुपरहिट साबित हुई। चलिए देख लेते हैं उस फ़िल्म की कुछ क्लिप्स। इधर कपिल और इनकी टीम ने सोनी चैनल में जाके एक नया शो बनने की बात की, जिसमें सोनी राज़ी हो गए। सोनी टीवी पर एक नया नाम और नए कैरेक्टर के साथ कपिल की उसी टीम ने शो स्टार्ट कर दिया था। शुरू शुरू में कैरेक्टर की पंच लाइन और कैरेक्टर की नाम बदल गए थे, क्योंकि कलर्स टीवी पर काम करते हुए ये कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था कि कॉमेडी नाइट्स विद कपिल के कैरेक्टर्स और पंच लाइन दूसरी जगहों में इस्तेमाल नहीं होंगे। इसलिए नए शो का नाम द कपिल शर्मा शो था और सभी टीम मेंबर्स के किरदार भी चेंज हो गए थे। कपिल का ये शो पहले शो से भी ज़्यादा पसंद किया गया, लेकिन साल 2017 में डॉक्टर मशहूर गुलाटी नाम से जाने जाने वाले सुनील ग्रोवर के साथ कपिल की झगड़ा हो गई। उसके बाद कपिल शर्मा शो से सुनील ग्रोवर और अली असगर नाता तोड़ दिया।
इसके बाद कपिल ने बहुत बार सुनील को लौट आने की रिक्वेस्ट की, लेकिन उन्होंने नहीं माना। उसके बाद कपिल शर्मा शो बंद हो गया था और कपिल डिप्रेस्ड हो गए थे। चलिए देख लेते हैं उन दोनों की शो के कुछ फ़ोटोज़ और वीडियोस। धीरे धीरे जब कपिल ठीक होने लगे तो उनका सबसे ज़्यादा साथ दिया करते थे उनकी जीएफ, जो अब उनकी वाइफ बन चुकी, जिसका नाम है गिनी चतुरथ। जब दी कपिल शर्मा शो का सेकेंड सीज़न चालू हुआ, तब उस शो का टीआरपी आसमान छू रहा था। कपिल शर्मा और गिनी चतुर्वत की शादी हुई थी ट्वेल्थ दिसंबर 2018 में। उन दोनों के दो बच्चे हैं, एक लड़का और एक लड़की। चलिए देख लेते हैं इनकी कुछ फ़ोटोज़। सचिन तेंदुलकर कपिल शर्मा के बहुत अच्छे दोस्त हैं। कपिल शर्मा को 2015 में प्रेसिडेंट प्रणब मुखर्जी के अवार्ड भी मिल चुका है स्वच्छ भारत अभियान के लिए। अंततः ये बोला जा सकता है कि कपिल शर्मा की लाइफ स्टोरी किसी के भी मोटिवेट कर सकता है। उनको देखकर बिल्कुल नहीं लगता कि वो इतना झेल चुका है। आज इतना ही। ऐसे और सेलिब्रिटी के बारे में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलें। Thank you.